हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Poco C sixty one phone में आप लोग network problem को कैसे solve कर सकते हो। अगर आपके पास एक Poco C sixty one phone है और इस फ़ोन में जो है आपको network problem देखने को मिल रहा है, आपका जो मोबाइल का डाटा है गाइस अगर वो नहीं चल रहा है, बहुत ही स्लो चल रहा है, या आपके जो है जो नेटवर्क का डंडिया होता है वो भी कम हो चुका है, कॉल करने पर भी जो आवाज़ है वो अटक अटक के आ रहा है, तो कैसे आप लोग जो इस network problem को solve कर सकते हो गाइस, कॉल करने पर भी अगर नहीं लग रहा है कॉल, तो आज के वीडियो में मैं यही बताऊंगा कैसे आप लोग network problem को solve करोगे। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। <coughs> network problem को solve करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा कनेक्शन एंड शेयरिंग का। तो इस कनेक्शन एंड शेयरिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन कीजिए तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा reset WiFi mobile networks and Bluetooth का। तो इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख सकते हैं नीचे reset settings का ऑप्शन है। अगर आप लोग यहाँ पर से रीसेट कर दोगे तो आपका कोई भी डाटा वगैरह जो है डिलीट नहीं होगा गाइस, सिर्फ यहाँ पर आपका वाईफाई सेटिंग्स और mobile data सेटिंग और ब्लूटूथ सेटिंग रीसेट हो जाएगा। यहाँ पर mobile data सेटिंग्स भी रीसेट होगा, इसलिए हम यहाँ पर से रीसेट करेंगे। तो यहाँ पर से reset settings पे क्लिक कर देंगे और अपने फ़ोन का जो भी पैटर्न या पासवर्ड है इसको डाल देंगे। डालने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो आपका जो network settings होता है वो रीसेट हो जाएगा और network settings reset हो जाने के बाद आपका जो network problem था, डाटा वगैरह नहीं चल रहा था, वो भी solve हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने Poco C sixty one phone में network problem को solve कर सकते हो। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।